नमस्कार दोस्तों, railway NTPC Ajmer का Safe Score क्या रहने वाला है उनकी हम चर्चा करेंगे, क्योंकि नोटिफिकेशन आ चुका है। तो यहाँ पर हम जो प्रीवियस ईयर 2015 की कट ऑफ, जो ऑफिशियल कट ऑफ है, उनकी भी चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे अजमेर बोर्ड के लिए। दोस्तों सबसे पहले अजमेर बोर्ड के अंदर जो अपडेट है वो हम देखेंगे, जो आपका रेलवे के बारे में पूछा गया है, आरआरसी और एनटीपीसी से संबंधित जो अपडेट है उनके बारे में हम चर्चा करेंगे। तो यहाँ पर आप देखेंगे 2019 अपडेट है, मैं डाउनलोड कर लेता हूँ, वो यहाँ पर आपको बता देता हूँ। जो आपका एग्ज़ाम्स चलने वाला है ये 15 तारीख से लेकर 18 तारीख के बीच में मिनिस्ट्रियल का एग्ज़ाम्स होने वाला है। तो ये चीज़ आपने देख ली होगी क्या अपडेट है, यहाँ पर अलग अलग चीज़ों के बारे में बताया गया है। लेकिन जो मैं कट ऑफ आपको बताने वाला हूँ वो एनटीपीसी, जो एनटीपीसी के अंदर ASM, goods guards, TA, CA, उनकी कट ऑफ अजमेर बोर्ड की बताने वाला हूँ। और 2019 की भर्ती का Safe Score क्या रहने वाला वो भी मैं आपके साथ चर्चा करूँगा। तो जल्दी से अगर आप दूसरे बोर्ड से चाहते हैं कि सर मुझे अजमेर बोर्ड के अलावा बिहार पटना बोर्ड है, अहमदाबाद है, इलाहाबाद है, उनके बारे में भी बताएंगे तो मैं बिल्कुल बताऊंगा। दोस्तों 2015 के अंदर जो RRB NTPC की भर्ती आ रखी उनकी पूरी संपूर्ण जानकारी मैं आपको देने वाला हूं और आपकी कट ऑफ क्या रही है उनके बारे में भी डिस्कस करने वाला हूं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो दोस्तों यहाँ पर हम आ चुके हैं RRB Ajmer बोर्ड की ओर से। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक बहुत बड़ा स्टार दे रखा जिसके अंदर CA, TA, goods guards, ASM वगैरह सभी की जो कट ऑफ है उनके बारे में बता रहा हूँ। तो चलिए Safe Score क्या रहने वाला उनकी भी हम चर्चा करने वाले हैं। दोस्तों यहाँ पर आप देखने वाले हैं, दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे जो क्या क्या कट ऑफ रही है, क्या क्या रही है, उन सभी के बारे में रहने वाला हूँ। दोस्तों सबसे पहले जनरल कैटेगरी की बात करते हैं, उसके अंदर सीए की बात करते हैं तो 86 और टीए की बात करते हैं तो 80 और गुड्स गार्ड्स की। दोस्तों इसके अंदर अलग अलग जो वैकेंसी है, एक होता है एनडब्ल्यूआर, एक होता है डब्ल्यूसीआर। डब्ल्यूसीआर का मतलब जो राजस्थान के अंदर कोटा वाला भाग होता है वो उसके अंदर शामिल होता है, तो वो भी इसके अंदर जो जॉब के बारे में पूछा गया है। उसके बाद में यहाँ पर आप देखेंगे जो कट ऑफ है ये जनरल की कट ऑफ है, सबसे गुड्स गार्ड की 79 और 78। उसके बाद में यहाँ पर देखेंगे एएसएम की जो 75 रही है, उसके बाद में डब्ल्यूसीआर की है वो ही 75 रही है। उसके बाद में यहाँ ओबीसी की हम बात करते हैं। दोस्तों एएसएम की कट ऑफ लगभग लगभग समान रही है, जहाँ एनडब्ल्यूआर की बात करें और डब्ल्यूसीआर की बात करें वो भी सेम रही है। उसके बाद देखिए सीए की 85, उसके बाद में टीए की 80, और गुड्स गार्ड की 79। तो यहाँ पर देखिए जनरल और ओबीसी में ज़्यादा अंतर नहीं है, केवल एक एक नंबर और पॉइंटों से नंबर है, इससे ज़्यादा आपके नहीं रहने वाले हैं। अब दोस्तों एससी की बात करता तो एससी की कट ऑफ यहाँ पर आप देख सकते हैं 69। देखिए एएसएम की कट ऑफ यहाँ पर आप देख सकते हैं, ऑफिशियल कट ऑफ है 2015 की फाइनली डॉक्यूमेंट के बारे में। तो अब हम बात करेंगे प्री के अंदर आपका Safe Score क्या रहने वाला है। दोस्तों हंड्रेड हंड्रेड नंबर का पेपर रहने वाला है, ये चीज़ आप सभी को पता है। अब दोस्तों अगर मैं एनालिसिस करता हूँ जनरल कैटेगरी 2015 के हिसाब से, तो दोस्तों यहाँ एवरेज की बात करते हैं तो दोस्तों यहाँ पर आपको 70 प्लस नंबर आपको लाने हैं। किसमें? अब आप बोलेंगे अजमेर बोर्ड से 70 प्लस नंबर लाने से क्या प्री एग्जाम हो जाएगा? 100% गारंटी के साथ में जनरल कैटेगरी 70 प्लस नंबर लाएंगे तो आपका 100% प्री एग्जाम हो जाएगा और मेन एग्जाम्स के लिए ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी। अब बोलेंगे सर इसमें मेन एग्ज़ाम होगा या नहीं होगा? दोस्तों जो आपका सीबीटी फर्स्ट एग्ज़ाम रहने वाला है, उसके बाद में सीबीटी टू किस किस के एग्ज़ाम होगा वो भी मैं आपको बताऊंगा, जिसके का टाइपिंग टेस्ट है उसके बारे में। लेकिन आपको 70 नंबर तो एग्ज़ाम पास करने के लिए कम से कम अजमेर जोन से लाने होंगे जनरल कैटेगरी वाले। अब हम बात करेंगे ओबीसी कैटेगरी। ओबीसी कैटेगरी दोस्तों लगभग आप 68 से लेकर 69, क्योंकि यहाँ पर भी एक एक नंबर का अंतराल चल रहा है फाइनल कट ऑफ में, तो प्री में भी एक या दो नंबर का कट ऑफ कम रह सकता है, इससे कम नहीं रह सकता है। वहीं एससी की बात करें दोस्तों, यहाँ पर आप देखेंगे जो कट ऑफ से रिलेटेड है तो इसमें देखिए 75, 75 और यहाँ पर क्या है 69, कितने का अंतर है? लगभग 6 नंबरों का अंतर है। तो आपको मान 60 नंबर आपको लाने हैं। अगर आप एससी और एसटी के अंदर हैं तो 60 नंबर आपको लाने बहुत ही ज़रूरी है। और एक्स सर्विस मैन है, एक्स सर्विस के मैन के लिए आपको 45 नंबर लाने हैं। बाकी वी आई ओ आई और एच आई इनके लिए आपको लगभग जो 50% नंबर लेके आते हैं, 50% 45%, तो आपका यहाँ पर जो एग्ज़ाम है फर्स्ट एग्ज़ाम है वो क्लियर हो जाएगा। तो Safe Score जहाँ तक अनुभव कह रहा है और जो प्रीवियस ईयर की जो आपकी ये कट ऑफ है, ये ओरिजिनल कट ऑफ है, क्या है, ओरिजिनल 2015 की कट ऑफ को देख कर बनाई गई है। तो दोस्तों अजमेर बोर्ड के लिए कट ऑफ के बारे में मैंने आपको बताया है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें। अगर आप दूसरे जोन की बात करेंगे कि दूसरे जोन का जैसे अजमेर है, पटना है, मुंबई है, सभी बिलासपुर वगैरह, अगर उनकी भी चाहिए तो मुझे कमेंट जरूर करें, मैं आपको बिल्कुल बताऊंगा। तो चलिए वीडियो अच्छा लाइक शेयर करें। धन्यवाद।